भाजपा से टिकेट मिलने के बाद आज सांसद संगम लाल गुपता पहुचे प्रताबगड राय बरेली बार्डर पर पहुचते कारेकरताओं ने किया जोरदार स्वागत इस दोरान सांसद संगम लाल गुपता मीडिया के से रूबरू हुए और कहा कि आज प्रधान मंतरी मोदी और सीम योगी के नेत्रित में लगातार देश का विकास हो रहा है टिकेट मिलने पर उन्होंने पियम मोदी और भाशपा नेत्रितु के प्रती अभार जताया उन्होंने कहा कि आज प्रतेख वर्ग का भाशपा सरकार में विकास हो रहा है और देश की 140 करोड की जंता मोदी का परिवार है उन्होंने कहा कि इस बार भाज़पा 400 के पार का लक्ष लेकर चल रही है और पूर बहुमत से केंद में सरकार बनने जा रही है बहुजन समाज पार्टी के अकलेस चुनाओ लड़ने पर सांसर ने कहा कि सभी पार्टी की अपनी एक नीती होती है और उसके तहट जो भी चुनाओ मैदान में आ रहा है उन सभी का स्वागत है वहीं उन्होंने उत्तर प्रदेश में 80 में से 80 सीट जीतने का दावा भी किया है आप भी देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट को नारा देटन नियूज पर सनेत्रित को मैं धंदबाद प्रापित करता हूँ और हमारी छेतर की देटूल जन्ता के चरल शूकर मैं प्रदाम करता हूँ और अपने कार करता हूँ को भी यह अपने कारकरता हो को बिश्वास के साथ पहने चाहेता हुए then मोदी का ही परिवार है कि अज करता मोदी का परिवार है यह सो चालीस करयों की जनता मोदी की ही परिवार है कि आज आज इस तरीके से उनका परिवार हमारा स्वागत नहीं हो गया ऑगप जो संगमलाल कहीं परिवार है कारकरताओं को बहुत भूत दंदबाद में तो इसके लिए बारम-बार करताओं को हिर्दे की गहराईयों से मैं स्वागत कर रहा हूं जसे हर्द है क्यस्थ कोई उनका प्रतियासिए लड़ेगा बगरकर प्र परदेश